नमस्कार दोस्तों, gsrecipe के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम Parliament यानी कि संसद की बात करेंगे। संसद यानी कि Parliament से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो पीवाईक्यू में आपके पूछे गए हैं उन सबको एक ही वीडियो में डिस्कस कर दिया जाएगा। कृपया करके ध्यान से वीडियो को सुनिएगा। तो पहले क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन बोल रहा है कि bharat के राष्ट्रपति संसद का अभिन्न अंग हैं क्योंकि bharat के राष्ट्रपति जो हैं वो संसद के अभिन्न अंग हैं। क्यों अभिन्न अंग हैं? क्योंकि वह दोनों सदनों की बैठक बुलाता है, बिल्कुल सही बात है। प्रत्येक सामान्य निर्वाचन के बाद वह दोनों सदनों के प्रथम सत्र को संबोधित करता है, बिल्कुल सही बात है। वह लोकसभा को भंग कर सकता है, ये भी बिल्कुल सही बात है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब हो जाएगा उपयुक्त सभी, all of the above, option number D जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। भारतीय जो संसद है यानी कि india का जो Parliament है वो bharat का सर्वोच्च विधायी निकाय है। कौन सा? Bharat का सर्वोच्च विधायी निकाय है। और भारतीय संसद में राष्ट्रपति तथा दो सदन, एक राज्यसभा दूसरी लोकसभा, ये दोनों होते हैं। और राष्ट्रपति के पास संसद के दोनों सदनों में से किसी भी सदन को बुलाने या स्थगित करने अथवा लोकसभा को भंग करने की शक्ति है। क्योंकि ध्यान रखिएगा, राज्यसभा को ना भंग कभी किया नहीं जा सकता। अगर भंग किया जा सकता है तो केवल लोकसभा को, ठीक है, तो याद रखिएगा। और लोकसभा को भंग करने की शक्ति किसके पास है? राष्ट्रपति के पास है। प्रत्येक सामान्य निर्वाचन के बाद वह दोनों सदनों के प्रथम सत्र को संबोधित करता है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या था? वह था option number D is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन बोल रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है, आपको बताना है। पहला कथन है कि संसद जो है वो राष्ट्रपति तथा दो सदनों से जो राज्यसभा और लोकसभा के नाम से जाने जाते हैं मिलकर बनती है। बिल्कुल सही बात है, तीनों से मिलकर संसद बनती है। सबसे पहले संसद में एक राष्ट्रपति होते हैं और दूसरा कौन होता है? दूसरा लोकसभा होता है और तीसरा राज्यसभा होता है। तो आप ध्यान रखिएगा, अगर कोई पूछे Parliament किससे किससे मिलकर बना होता है तो केवल आप लोकसभा और राज्यसभा मत बताइएगा, राष्ट्रपति भी उसमें शामिल होता है। तो पहला जो ऑप्शन हो जाएगा वो आ, सही हो जाएगा। दूसरा क्या है? दूसरा है कि राज्यसभा राज्यों तथा संघ राज्य क्षेत्रों के उन प्रतिनिधियों से मिलकर बन, आ, बनती है जो राज्य विधानसभाओं द्वारा आनुपातिक प्रतिनिधित्व के आधार पर चुने जाते हैं। तो ये जो है कथन वो गलत है। क्यों? क्योंकि राज्यसभा में ना प्रतिनिधित्व के आधार पर नहीं चुने जाते, ये याद रखिएगा। तीसरा ऑप्शन है कि लोकसभा मुख्यतः जनसंख्या के आधार पर जनता द्वारा सीधे चुने गए प्रतिनिधियों से मिलकर बनता है, तो ये बात बिल्कुल सही है। और राज्य विधानमंडल राज्य के राज्यपाल तथा एक अथवा दो सदनों जैसी स्थिति हो इससे मिलकर बनता है, तो ये भी बात बिल्कुल सही है। तो क्वेश्चन के हिसाब से सही जवाब क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा option number B is the right answer. Option number B is the right answer. याद रखिएगा जो अनुच्छेद 80 है ना, अनुच्छेद 80 के अनुसार राज्यसभा के अधिकतम सदस्य जो हैं वो 250 निर्धारित किए गए हैं। कितने? 250 निर्धारित किए गए हैं। इनमें से 238 सदस्य जो होते हैं वो राज्यों वो राज्यों व संघ राज्य क्षेत्रों के प्रतिनिधित्व यानी कि अप्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित होंगे, जबकि अनुच्छेद नंबर ती अस्सी का जो तीसरा खंड है, इसके तहत राष्ट्रपति साहित्य, विज्ञान, कला और समाज सेवा में उत्कृष्ट बारह लोगों को, बारह सदस्यों को जो है वो नॉमिनेट कर सकता है, मतलब राष्ट्रपति द्वारा वो चुना जाता है। और राज्यसभा में राज्यों के प्रतिनिधि का निर्वाचन जो है वो राज्य विधानमंडल विधानसभा के निर्वाचित सदस्य करते हैं तथा संघ राज्य क्षेत्र का प्रत्येक प्रतिनिधि जो है इस कार्य के लिए निर्मित एक निर्वाचक मंडल द्वारा चुना जाता है। यह जो चुनाव है वो आनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति के एकल संक्रमणीय मत द्वारा होता है। और आठ संघ राज्य क्षेत्रों में से सिर्फ तीन, और वो तीन कौन कौन से हैं? एक दिल्ली, दूसरा पौंडीचेरी और तीसरा जम्मू और कश्मीर, इसके प्रतिनिधित्व जो हैं वो राज्यसभा में है। बाकी किसी भी यूनियन टेरिटरी के प्रतिनिधित्व जो हैं वो राज्यसभा में नहीं है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा option number B is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन है कि भारतीय संसद में निम्नलिखित में कौन शामिल है? तो मैंने बताया था लोकसभा भी है, राज्यसभा भी है और राष्ट्रपति जी भी हैं। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब हो जाएगा option number D is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन बोल रहा है कि राष्ट्रपति संसद का एक अंग है, बिल्कुल सही बात है। संसद के दोनों सदनों द्वारा पारित विधेयक राष्ट्रपति की अनुमति के बिना कानून नहीं बन सकता, बिल्कुल सही बात है। उसकी अनुमति के बिना कानून कैसे बन सकता है? तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा कि दोनों सही है और इसका एक्सप्लेनेशन भी वो करता है। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न है कि भारत के संविधान में निम्नलिखित में में से क्या बताया गया है, क्या कथित है? ठीक है, पहला है कि राष्ट्रपति संसद के किसी भी सदन का सदस्य नहीं होगा, क्या ये बात सही है? बिल्कुल ये बात सही है। दूसरा कथन है कि संसद राष्ट्रपति और दो सदनों से मिलकर बनती है, तो ये तो मैंने पहले ही बताया था। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा both one and two are correct. Option number B जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न है कि प्रतिनिधित्व के अलावा विविध प्रकार्यों के साथ भारत की संसद एक विमर्शी निकाय भी है। निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत के संसद का कार्य नहीं है वो आपको बताना है। जनता की शिकायतों पर आम चर्चा, ये बिल्कुल काम है। दूसरा है प्रमुख नीति निर्णयों का क्रियान्वयन, ये बिल्कुल गलत बात है, वो एग्जीक्यूटिव करता है। अपने कार्यों एवं व्यय के लिए सरकार को जवाब जवाबदेह ठहराना बिल्कुल सही बात है। तीसरा है संविधान संशोधन, बिल्कुल सही बात है। कौन सा कार्य नहीं है वो है option number B. Option number option number B जो है इसका सही जवाब हो जाएगा, क्योंकि नीति निर्णयों का क्रियान्वयन जो है वो कार्यपालिका के अंतर्गत आता है। किसके अंतर्गत? कार्यपालिका के अंतर्गत आता है, यानी कि एग्जीक्यूटिव के अंतर्गत आता है। तो इसको याद रखिएगा। संसद का कार्य संविधान संशोधन, जन शिकायतों पर चर्चा, अपने कार्यों एवं व्यय के लिए सरकार की जवाबदेही सुनिश्चित करना होता है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या था? वह था option number B is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न क्या है? प्रश्न बोल रहा है कि भारतीय संघ की विधायी शक्तियाँ किसमें निहित होती हैं? तो भारतीय संघ की जो विधायी शक्तियाँ होती हैं वो संसद में निहित होती हैं। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही जवाब हो जाएगा।
ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। भारतीय संघ की विधायी शक्ति जो है वो संसद में निहित होती है। इसका उपबंध जो है वो संविधान के भाग पाँच में, भाग पाँच के अध्याय नंबर अध्याय नंबर दो में अनुच्छेद नंबर उन्यासी से लेके 122 के अंतर्गत किया गया है। संविधान का जो अनुच्छेद नंबर 79 है, इसमें कहा गया है कि संघ के लिए एक संसद होगी जो राष्ट्रपति और दो सदनों से मिलकर बनेगी, जिनके नाम क्रमशः राज्यसभा और लोकसभा होंगे। जिनके नाम क्या होंगे? जिनके नाम राज्यसभा तथा लोकसभा होंगे। इनके बारे में भी डिस्कशन आगे की वीडियो में कर दिया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या था? वह है Parliament में। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न क्या है? प्रश्न है कि भारतीय संसद की संप्रभुता प्रतिबंधित है। किसके प्रति जो है वो प्रतिबंधित है? वो है जुडिशियल रिव्यू यानी कि न्यायिक समीक्षा से संबंधित है। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। भारतीय संसद की जो संप्रभुता है वो न्यायिक समीक्षा से प्रतिबंधित है। इंग्लैंड, जहाँ पर संसदीय संप्रभुता यानी कि सर्वोच्चता का सिद्धांत लागू है, के विपरीत जो है भारत में संसदीय शासन व्यवस्था, कौन सा? संसदीय शासन व्यवस्था लागू करते हुए भी संसदीय प्रभुता को स्वीकार नहीं किया गया है। भारत में संसदीय संप्रभुता और न्यायिक सर्वोच्चता के मध्य समन्वय स्थापित करते हुए संवैधानिक सर्वोच्चता के सिद्धांत को संविधान निर्माताओं द्वारा लागू किया गया है। अमेरिकी संघ की भांति भारत के सर्वोच्च न्यायालय तथा उच्च न्यायालयों के जो संविधान नंबर अनुच्छेद नंबर तेरह, अनुच्छेद नंबर बत्तीस, अनुच्छेद नंबर एक सौ सैंतीस और अनुच्छेद नंबर 246 के अंतर्गत जो है वो संसद तथा राज्य विधानमंडलों द्वारा बनाए गए कानूनों की संवैधानिक वैधता की न्यायिक समीक्षा यानी कि जुडिशियल रिव्यू करने का अधिकार प्राप्त है। ठीक है, तो आपको पता ही होगा बत्तीस में जुडिशियल मतलब वो रिट जो है सुप्रीम कोर्ट जारी करता है, 226 में हाई कोर्ट जारी करता है, तेरह में जुडिशियल रिव्यू के बारे में कहा गया है, तो उन्हीं सब के बारे में बताया जा रहा है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या था? वह था ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न क्या है? प्रश्न है कि भारतीय संविधान के अनुसार प्रभुसत्ता किसमें निहित होती है? तो जो प्रभुसत्ता होती है ना वो निहित होती है राष्ट्रपति सहित संसद में निहित होती है। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन बोल रहा है कि हाँ, क्वेश्चन बोल रहा है कि संविधान की विषय सूचियों में से दिए गए विषयों के अंतर्गत विषयों पर कौन कानून जो है वो बना सकता है? कौन कानून बना सकता है? Parliament बना सकती है। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। आपको पता है सर्वोच्च न्यायालय थोड़ी ना कानून बना सकती है, वो तो जो कानून लागू है सही है गलत है उस पर निर्णय देगा। क्षेत्रीय परिषदें कैसे कानून बना सकती हैं? वो तो कुछ भी बनाने लगेंगी। फिर राज्य विधानमंडल भी कानून नहीं बना सकते हैं। कानून कौन बनाता है? कानून बनाता है संसद। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या था? वह था option number B is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न क्या है? प्रश्न बोल रहा है कि भारतीय संविधान में अवशिष्ट शक्तियों के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा वक्तव्य सही है, आपको बताना है। पहला कहता है कि अवशिष्ट शक्तियां संघीय संसद को दी गई हैं, बिल्कुल सही बात है। रेसिडुअल पावर जो है, ठीक है, अतिरिक्त शक्तियाँ जो है। दूसरा है कि अवशेष शक्तियों के विषय में भारतीय संविधान ऑस्ट्रेलिया के संविधान का अनुसरण करता है, बिल्कुल गलत बात है, इसके, इसका अनुसरण जो है वो नहीं करता है। तीसरा क्या है कि एक विषय अवशेष शक्तियों के अंतर्गत है या नहीं, इसके विषय में अंतिम निर्णय संसद करती है, क्या ये बात सही है? बिल्कुल ये बात गलत है। तीसरा कथन है कि भारतीय सरकार अधिनियम 1935 ने अवशेष शक्तियां गवर्नर जनरल के हाथों में सौंप रखी थी, बिल्कुल सही बात है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या था? वह था option number C is the right answer. ध्यान से सुनिएगा कि अवशेष शक्तियों के मामले में भारतीय संसद जो है वो कनाडा के संसद से, किससे? कनाडाई संविधान का अनुसरण करती है, ऑस्ट्रेलिया के संविधान का अनुसरण नहीं करती है। ऑस्ट्रेलिया और संयुक्त राज्य अमेरिका यानी कि यूएसए में अवशिष्ट शक्तियां राज्यों के पास हैं। कोई विषय अवशिष्ट सूची में है या नहीं, इस बात का अंतिम निर्णय जो है वो उच्चतम न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट द्वारा किया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या था? वह था option number C is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन बोल रहा है कि भारत की संसद के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है, आपको बताना है। पहला कथन है कि संविधान में एक संसदीय प्रणाली की सरकार का प्रावधान है, बिल्कुल सही बात है। दूसरा, संसद का सर्वप्रमुख कार्य है मंत्रिमंडल का प्रावधान करना, बिल्कुल सही बात है। तीसरा, मंत्रिमंडल की सदस्यता निम्न सदन तक सीमित है, बिल्कुल गलत बात है, निम्न सदन तक सिर्फ सीमित नहीं है। और चौथा कथन है कि मंत्रिमंडल को लोकप्रिय सदन में बहुमत का विश्वास प्राप्त होना चाहिए। लोकप्रिय सदन का मतलब क्या हुआ? लोकप्रिय सदन का मतलब लोकसभा, याद रखिएगा इसका। तो ये बात सही है? हाँ, ये बात बिल्कुल सही है। तो इस क्वेश्चन का प्रश्न के हिसाब से सही जवाब क्या हो जाएगा? वह हो जाएगा option number C is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न बोल रहा है कि, अ, कथन और रीज़न दे रखा है, आपको बताना है कि क्या है क्या नहीं है। कथन बोल रहा है कि भारतीय संसद असीमित विधायी, अ, विधायनी शक्ति का प्रयोग नहीं कर सकती हैं, बिल्कुल सही बात, असीमित शक्ति का प्रयोग नहीं कर सकती हैं। दूसरा, संविधान ने न्यायिक सर्वोच्चता के सिद्धांत को अपनाया, जुडिशियल सुप्रीमेसी, बिल्कुल गलत बात है ये, ये बिल्कुल इसको भी सुपीरियर जो है वो नहीं बनाया है। तो सही जवाब क्या हो जाएगा इसका? इसका हो जाएगा ए सही है, परंतु बी जो है वो गलत है। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। भारत में संविधान की सर्वोच्चता का सिद्धांत अपनाया गया है, ना कि ब्रिटेन की तरह संसदीय सर्वोच्चता के सिद्धांत को। अतः जो संसद है वो असीमित शक्ति का प्रयोग नहीं कर सकती। संसद अपनी शक्ति संविधान से ही प्राप्त करती है और भारतीय संविधान में न्यायिक सर्वोच्चता यानी कि जुडिशियल सुप्रीमेसी के सिद्धांत को नहीं अपनाया गया है। संविधान के व्याख्या और अभिभावक के रूप में सुप्रीम कोर्ट कार्य करता है। ठीक है, ये भी बिल्कुल बिल्कुल टॉप पे नहीं है, ये अभिभावक की तरह और संविधान की व्याख्या की तरह ही काम करेगा। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या था? वह था option number C is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न क्या है? प्रश्न बोल रहा है कि निम्नलिखित में से किनको लोकसभा और राज्यसभा दोनों के निर्वाचन, निर्वाचनों में मतदान का जो है वो अधिकार होता है। किसको अधिकार होता है? संसद के निम्न सदन के निर्वाचित सदस्यों को, निर्वाचित सदस्यों को नहीं होता है। दूसरा, संसद के उच्च सदन के निर्वाचन, निर्वाचित सदस्यों को, इनको भी नहीं होता है। तीसरा, राज्य विधानमंडल के उच्च सदन के निर्वाचित सदस्यों को, बिल्कुल इनको भी प्राप्त नहीं होता है। राज्य विधानमंडल के निम्न सदन के निर्वाचित सदस्यों को तो इनको अधिकार प्राप्त होता है। सही जवाब क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? Option number D. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न क्या है? प्रश्न बोल रहा है कि किस राज्य का लोकसभा व राज्यसभा में प्रतिनिधित्व सबसे अधिक है? तो वही है अपना उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक लोकसभा और राज्यसभा दोनों की सीटें हैं। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में लोकसभा की 80 और राज्यसभा की जो है टोटल 31 सीटें हैं और बाकी सभी राज्यों से इसकी सीटें सबसे ज़्यादा हैं। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या है? वह है option number A is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न क्या है? प्रश्न बोल रहा है कि भारतीय संसद के प्राधिकार के परिसीमन से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, अधिकांश महत्वपूर्ण विधियों का संसद में पूरा स्थापन राष्ट्रपति की पूर्व सहमति से होता है। ये बात क्या सही है? ये बात बिल्कुल गलत है। दूसरा कथन है कि संसद को संविधान द्वारा निर्धारित अधिकारिता के भीतर ही क्रियाशील होना होता है। बिल्कुल सही बात है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या था? वह था option number D is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या बोल रहा है? क्वेश्चन है कि भारतीय संसद किस रीति से प्रशासन यानी कि एडमिनिस्ट्रेशन पर नियंत्रण करती है? किसके थ्रू नियंत्रण करती है? वो संसदीय समितियों के माध्यम से नियंत्रण करती है। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है? अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा कथन त्रिशंकु यानी कि हंग संसद को सही रूप में वर्णित करता है? कौन वर्णित करता है? ऐसी संसद जिसमें किसी दल का स्पष्ट बहुमत नहीं होता है उसे ही कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न क्या है? प्रश्न बोल रहा है कि संसद में शून्य प्रहर के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है, आपको बताना है। ठीक है, पहला कथन है कि संसदीय नियमों में शून्य प्रहर का कोई उल्लेख नहीं किया गया है। क्या ये बात सही है? बिल्कुल ये बात सही है। वह दोपहर 12 बजे से शुरू होता है, क्या ये बात सही है? ये भी बात बिल्कुल सही है। तीसरा है कि प्रत्येक व्यक्ति को यह ज्ञात होता है कि इस समय क्या घटित हो सकता है और सरकार के खिलाफ कौन सा प्रहार किया जा सकता है। क्या ये बात सही है? नहीं, ये बात जो है बिल्कुल गलत है। प्रश्नकाल के बाद दोनों सदनों में घटित समय को प्रायः शून्य प्रहर के नाम से जाना जाता है, ये भी सही बात है। क्वेश्चन के अकॉर्डिंग सही जवाब क्या हो जाएगा? वह हो जाएगा option number C is the right answer. शून्यकाल जो है वो संसदीय व्यवस्था यानी bharat की ही then है, ये इसकी देन और कोई नहीं है, ये bharat में जन्मा है। संसद के दोनों सदनों में प्रश्नकाल के ठीक बाद का समय जो है वो प्रायः शून्यकाल अथवा जीरो आवर कहा जाता है। शून्यकाल अथवा जीरो आवर जो है वो कहा जाता है। यह जो है वर्ष उन्नीस से जारी है। इसमें संसद सदस्य बिना किसी पूर्व सूचना के प्रश्न उठा सकते हैं और संसद में शून्यकाल का जो समय है वो दोपहर के 12 बजे से लेके 1 बजे तक चलता है। इस काल के दौरान सदस्य अविलंबनीय महत्व के मामलों को उठाता है तथा उस पर तुरंत कार्यवाही जो है वो भी चाहते हैं। इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या था? बताओ option number C is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न क्या है? प्रश्न बोल रहा है कि निम्नलिखित में से कौन संसद में एक गैर सरकारी सदस्य जो है वो कहा जाता है? किसको कहा जाता है? वह सदस्य कहा जाता है मंत्रियों के अतिरिक्त अन्य सभी सांसदों को। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न क्या है? प्रश्न बोल रहा है कि यदि संसद के दोनों सदनों में से किसी सदन का सदस्य सदन की अनुमति के बिना उसकी सभी बैठकों में एक निश्चित अवधि से अधिक के लिए अनुपस्थित है तो सदन उसकी सीट को रिक्त घोषित कर सकता है। यह जो अवधि बताई गई है ये कितने दिनों की बताई गई है? यह अवधि 60 दिनों की बताई गई है। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन बोल रहा है कि संसद की संरचना के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है आपको बताना। पहला कथन है कि राज्यसभा में राज्यों के प्रतिनिधियों का निर्वाचन सीधे जनता द्वारा किया जाता है। नहीं, ये बात गलत है। जनता द्वारा लोकसभा में किया जाता है। लोकसभा में संघ राज्य क्षेत्रों से प्रतिनिधियों का चुनाव प्रत्यक्ष निर्वाचन द्वारा किया जाता है, सही बात है। राज्यसभा में बारह नामित सदस्य होते हैं, नॉमिनेटेड राष्ट्रपति के द्वारा, बिल्कुल सही बात है। लोकसभा में अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए स्थान आरक्षित किए गए, बिल्कुल सही बात है। इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा? वह हो जाएगा option number A is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न क्या है? प्रश्न बोल रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है आपको बताना है। पहला कथन है कौन सा सही सुमेलित नहीं है आपको बताना है। संसद में क्या लोकसभा और राज्यसभा होती है? सबसे पहले यही गलत हो जाएगा क्योंकि प्रेसिडेंट भी होता है और बाकी मूल अधिकार से रिलेटेड है, आप उसको देख सकते हैं। तो क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा option number A. Option number A जो है इसका सही जवाब हो जाएगा क्योंकि ये डीपीएसपी में है, ये फंडामेंटल राइट में है, protection of interest of minorities right, और तीसरा फंडामेंटल ड्यूटी में कि अपने राष्ट्रध्वज और राष्ट्रगान का सम्मान करना, राइट टू वर्क जो है डीपीएसपी में पहले ही बता चुके हैं। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या था? वह था option number A is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न क्या है? प्रश्न बोल रहा है कि थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़िएगा कि एक व्यक्ति संसद के किसी भी सदन का सदस्य होने के लिए और सदस्य के रूप में चुने जाने के लिए अयोग्य होता है यदि वह व्यक्ति भारत सरकार अथवा किसी राज्य सरकार के अधीन लाभ का कोई पद धारण किए हुए हो, संसद उपविधि द्वारा घोषित किसी पद के धारक को अयोग्य नहीं ठहराए जाने का आ, को छोड़कर, बिल्कुल सही बात है बोल रहा है। दूसरा है अनमुक्त दिवालिया हो, अनडिस्चार्ज इंसॉल्वेंट हो, बिल्कुल सही बात है। दूसरा है कि भारत के संविधान की दसवीं अनुसूची के अंतर्गत अयोग्य ठहराया गया हो, बिल्कुल सही बात है। और विज्ञप्ति दिमाग वाला और हो और एक सक्षम न्यायालय द्वारा उसे ऐसा घोषित किया गया हो, बिल्कुल सही बात है। सही जवाब क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, एक दो तीन चार, चारों सही हो जाएंगे।
<clears throat> अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है, इसमें से आपको बताना है कौन सा कथन गलत है। देखते हैं कौन सा कथन गलत है। बोल रहा है कि भारतीय संसद एक संप्रभु संस्था है, क्या बात सही है? ये बात जो है वो गलत है, सोवरेन इंस्टीट्यूशन नहीं है। राष्ट्रपति का निर्वाचन एक निर्वाचक मंडल द्वारा करता है, बिल्कुल सही बात है। संविधान के भाग चार में नीति निदेशक तत्व यानी डीपीएसपी है, बिल्कुल सही बात है। स्वतंत्रता का अधिकार संविधान के अनुच्छेद उन्नीस में निहित है, बिल्कुल सही बात है। क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा option number A is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है और आज का अंतिम क्वेश्चन है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, आपको बताना है और कौन सा सही है आपको बताना है। पहला है कि संघ राज्य क्षेत्रों का राज्यसभा में प्रतिनिधित्व नहीं होता है, बिल्कुल सही नहीं, गलत बात है, क्योंकि तीन लोगों का होता है, दिल्ली का होता है, पौंडीचेरी का होता है और जो एक जम्मू कश्मीर है उसका भी रिप्रेजेंटेशन होता है। तो कैसे बोल सकता है ये कि यूनियन टेरिटरी का नहीं होता है? होता है उनका रिप्रेजेंटेशन। दूसरा है कि निर्वाचन झगड़ों का निर्णय करना मुख्य निर्वाचन आयुक्त के अधिकार क्षेत्र में नहीं, ये बिल्कुल गलत बात है। वो सुप्रीम कोर्ट के अंडर में हो जाएगा भाई, ये क्यों करेगा? मतलब चीफ इलेक्शन कमिश्नर क्यों करेगा वो? वो चीज़ जब ज़्यादा डिस्प्यूट हो जाएगी वो तो वो सीधे सुप्रीम कोर्ट के पास जाएगी, तो ये भी बात गलत हो जाएगी, पहली भी बात गलत, बात गलत हो जाएगी। तीसरा है कि भारत के संविधान के अनुसार संसद में केवल लोकसभा और राज्यसभा होती है, बिल्कुल गलत बात है। इसमें प्रेसिडेंट भी तो साथ में होता है, इसमें प्रेसिडेंट भी होता है, प्रेसिडेंट होता है प्लस लोकसभा होता है प्लस राज्यसभा होता है, तीनों होते हैं। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा कि इन कथनों में से कोई नहीं सही है। ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। तो ये जो सीरीज चल रही है कैसी लग रही है आपको, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिख के बताइएगा। और हाँ, इसकी पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए टेलीग्राम लिंक पर जाकर आप Telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे जितने भी वीडियो की पीडीएफ हैं वो आपको समय समय पर फ्री ऑफ कॉस्ट जो है वो मिलती रहेगी। और वीडियो जैसे ही आ जाएगी उसका नोटिफिकेशन तुरंत आपके टेलीग्राम पर आ जाता है, तो उसको जाके प्लीज़ ज़रूर ज्वाइन करिएगा। तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद।